नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है SIKHO SIKHAO चैनल पे। मैं हूं तुलसी महतो। आज मैं आपको बताऊंगा, जब कभी भी आप MS Word पे टाइप करते हैं तो हिंदी और इंग्लिश लिखने में प्रॉब्लम तो हो जाती है। जैसे एग्जांपल के लिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, आज का दिन बहुत सुहाना है, और सेम ये तो मैंने इंग्लिश पे लिखा, अगर आप चाहें तो ट्रांसलेट करके लिख सकते हैं, ये टोटली आपकी मर्जी। तो आज का दिन बहुत सुहाना है। अब देखिए आपको यहाँ पे इंग्लिश पे लिखना है, आज का दिन बहुत सुहाना है। उसी तरह फिर हिंदी आ गया, फिर आपको इंग्लिश में लिखना है। तो कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे हम लोग लिखते हैं तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे आके अपना फ़ॉन्ट सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, जो भी फ़ॉन्ट पे लिखना चाह रहे हैं। देखिए मैंने कृतिदेव 11 ले लिया और मैं लिख रहा हूँ आज का दिन बहुत, ठीक है। तो ऐसे हमने लिख लिया। अब इंग्लिश करना है तो फिर हम लोग को यहाँ जाना होगा, फिर इंग्लिश लेना होगा, फिर हम लोग यहाँ आके इंग्लिश लिखेंगे, आज का दिन बहुत सुहाना है। तो कुछ इस प्रकार से करना होगा। तो इसमें तो इसमें थोड़ा सा समय तो लग ही जाता है, बार बार चेंज करना हो। अगर जैसे कि यहाँ पे यहीं पे लिखना था बहुत, तो प्रॉब्लम आ जाती है। देखिए मैं यही चीज़ करके दिखा रहा हूँ। पहले तो यहाँ पे आपको हिंदी ले लेना है, ठीक है, और लिखना है आज का दिन बहुत को इंग्लिश से लिखना है। तो फिर यहाँ पे आपको जाना होगा एरियल या जो भी टाइम्स रोमन लिखना है, फिर लिखना होगा। फिर आपको हिंदी लेना है अगर, तो फिर यहाँ पे आना है, फिर कृतिदेव लेना है, तब जाके फिर यहाँ पे है लिखाएगा, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस हो जाता है। तो कहीं ना कहीं आपकी समय में आज थोड़ा आपको बचाने का कोशिश करूँगा कि आपका समय थोड़ा बच जाए, बार बार यहाँ पे जाके चेंज करने की ज़रूरत ना हो। सारे को हटा देते हैं, इतना रहने देते हैं। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आप ऑफिस बटन पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे होगा देखिए वर्ड ऑप्शंस, ठीक है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिएगा कस्टम करके आपको देखने को मिल जाएगा। कस्टम पे चले जाइए, फिर नीचे चले जाइए, यहाँ पे देखिए कीबोर्ड शॉर्टकट्स, फिर से कस्टम में क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे आपको लेना है फॉन्ट, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही आपने फॉन्ट लिया तो यहाँ पे आपका फॉन्ट नेम आ जाएगा। तो फिलहाल मैं ले रहा हूँ कृतिदेव 10, और यहाँ पे जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पे आप उसका शॉर्टकट दे सकते हैं। देखिए मैंने इसका शॉर्टकट क्या रखा हुआ है, मैं हटा देता हूँ। अब मैं फिर से यहाँ पे इसका शॉर्टकट दे रहा हूँ, यानी कि फिर से देखिए हमें क्या करना है, वर्ड ऑप्शंस पे, दूसरा हमें आना है कस्टम पे, तीसरा जो काम है फिर से कस्टम पे, यहाँ पे लेना है फॉन्ट्स।
तो हमने यहाँ पे फॉन्ट्स लिया, अब यहाँ पे आ जाएगा फॉन्ट का नाम। तो सबसे पहला मैं तो सबसे पहला हम लोग लेते हैं कुर्ती देव, कुर्ती देव टेन, और इसका शॉर्टकट में रख रहा हूँ कंट्रोल प्लस वन, जो नंबर कीबोर्ड का वन होता है उसे ले रहा हूँ कंट्रोल के साथ। देखिए control plus number one assign करेंगे तो ये यहाँ पे आ जाएगा। और अब आता है इंग्लिश का कोई फॉन्ट, हमने एक तो हिंदी ले लिया, अब इंग्लिश का लेना है तो मैं ले लेता हूँ एरियल। मेरे पास एरियल के लिए शॉर्टकट देखिए टू बना है, मैं इसे रिमूव करके फिर से ले रहा हूँ। एरियल हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, यहाँ पे कंट्रोल के साथ टू, तो यानी कि control plus number two assign करेंगे, क्लोज करेंगे, ओके करेंगे। अब हम लोग लिखना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे इंग्लिश है, मैं कंट्रोल के साथ जैसे ही अपने कीबोर्ड पे वन प्रेस करूंगा तो ये देखिए हिंदी आ गया। कंट्रोल के साथ जैसे ही टू प्रेस किया, ये देखिए इंग्लिश आ गया। अब मैं लिख के दिखाता हूं, पहले तो कंट्रोल प्लस वन हिंदी में लिख रहा हूं, आज का दिन। बहुत को इंग्लिश लिखना है, कंट्रोल प्लस टू करेंगे, ये देखिए बहुत। फिर हिंदी लिखना है, वन प्रेस करेंगे कंट्रोल के साथ। अब हे को मान के चलिए इंग्लिश में लिखना है तो कंट्रोल प्लस टू, ये देखिए बिल्कुल आसान लगेगा जब आप लिखने लगेगा तो। अब इंग्लिश से लिखना है, आज का दिन बहुत। सुहाना का हिंदी लिखना है, कंट्रोल प्लस वन, सुहाना। अब हे को इंग्लिश में लिखना है तो फिर कंट्रोल प्लस टू और हे लिख दीजिए। तो इस तरह से आपका काम कहीं ना कहीं आसान होने वाला है। काफ़ी लोग अगर मान के चले गुजराती में लिखते हैं तो वहाँ पे आप एक दो तीसरा नंबर ले लीजिए, हिंदी, इंग्लिश और आपका गुजराती आ जाएगा। तो इस तरह से जो है आप अपने कामों को थोड़ा सा कहीं ना कहीं आसान कर सकते हैं और समय कहीं ना कहीं आप लोग बचा सकते हैं। तो ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you, have fun, bye bye.